नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Nifty 50 की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Nifty 50 का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ्ते हमने जिस तरीके का एक ट्रेडिंग सिनेरियो देखा है उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Nifty 50 का चार्ट। दोस्तों, अभी आ, जिस तरीके का हमने एक सिनेरियो देखा है लास्ट वीक बनते हुए, मार्केट ने एक सपोर्ट को होल्ड करने की कोशिश करी थी, पर कहीं ना कहीं मार्केट के क्लोज होते होते उस सपोर्ट लेवल को मार्केट ने ब्रेक किया और उसके नीचे सस्टेन करने की कोशिश करी। कौन सा था वो सपोर्ट लेवल, उसको लेकर हम बात करेंगे और आने वाले टाइम में कहाँ कहाँ पर वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हैं जो हमें ध्यान में रखने हैं अपने किसी भी ट्रेड को लेने से पहले। देखिए, अभी जिस तरीके का मार्केट हमारे सामने नज़र आ रहा है, इंट्राडे में थोड़ी सी करेक्शन है और पोजिशनली एक इसमें एक अप ट्रेंड जो बना हुआ है वो कंटिन्यू रह सकता है। इस चीज़ की एक एक्सपेक्टेशन अभी भी बनी हुई है। ये सारी एक्सपेक्टेशन कहाँ पर ख़त्म होंगी, ख़त्म होंगी, किस लेवल पे ख़त्म होंगी, उसको लेकर अभी हम बात करते हैं। थोड़ा सा ये मार्केट ने ये स्ट्रांगली अपने आप को होल्ड करके रखा। जब ये वाली क्लोजिंग हुई थी मार्केट की, ये शायद थर्सडे की है, मार्केट ने अपने एक सपोर्ट के ऊपर ही अपने आप को क्लोज किया था। ये सपोर्ट लेवल था, उस टाइम हम डिस्कस कर रहे थे 17,576 का। Gap down opening, support break हुआ मार्केट में, फिर ये चांसेस होते हैं कि अब एक सेलिंग प्रेशर जो है वो बना रह सकता है। ठीक है, मार्केट ने बहुत स्ट्रांगली इन लेवल्स को होल्ड करके अभी तक रखा रखा हुआ है। जो लास्ट ट्रेडिंग प्राइस रहा वो था 17,526। देखिए, जब भी एक सेलिंग प्रेशर मार्केट में बिल्ड होना शुरू होता है तो कहीं ना कहीं उसे ऊपर आने में मार्केट को वो थोड़ी सी एक स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो एकदम से ऐसा नहीं है कि मार्केट ने एक सपोर्ट लेवल ब्रेक किया और फिर वहाँ से एकदम से हम फिर अपसाइड मूव देखें। तो आ, ये एक प्राइस है जो ब्रेक हो चुका है, जिसके नीचे मार्केट अपने आप को होल्ड कर रहा है, तो कहीं ना कहीं एक सेलिंग प्रेशर है। अभी सिर्फ यही चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, उसको देखते हुए हम अपनी आगे की ऑब्जर्वेशन करेंगे। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे देखें, मार्केट में एक स्ट्रेंथ, काफ़ी ऊपर के प्राइसेस, यहाँ से मार्केट में धीरे धीरे करेक्शन, प्राइसेस नीचे, और यहाँ से अभी इन लेवल्स पे कहीं मार्केट होल्ड होता हुआ नज़र आ रहा है। इंट्राडे में मार्केट ने 18,000 के प्राइस को टच करने की कोशिश की और आ, कहीं ना कहीं एक सेलिंग प्रेशर बना रहा। वापस 17,500 के आसपास के लेवल अभी मार्केट शो कर रहा है।
तो यहाँ से जब बाइंग आती है तो कौन सी वो स्ट्रेंथ है जो इसमें हमें देखनी होगी। देखिए पूरे के पूरे मार्केट में मैं बात कर रहा हूँ हर जगह कहीं पर भी कोई मेजर ऐसा क्रैश हमें नज़र नहीं आ रहा है कि हम प्राइसेस को Nifty इंडेक्स में नीचे जाने की कोई ऐसी एक्सपेक्टेशन रखें। देखिए जब वो क्रैश आएगा, अभी बहुत gradually market over a period of time it keeps on increasing, बढ़ रहा है और बढ़ता ही रहेगा। इस तरीके का एक ट्रेंड इसमें बना हुआ है। शॉर्ट सेलिंग को मैं अब से नहीं, बहुत टाइम से अभी Nifty में मैं अवॉइड करने के लिए कह रहा हूँ, और ख़ास तौर से अभी पीछे इसमें यहाँ पर एक वापस 17,800 का शायद ये लेवल था, ये ब्रेक हुआ था, उसके बाद मार्केट ने इंडिकेशन दिए थे कि प्राइसेस अब ऊपर की तरफ मूव कर सकते हैं। अभी सिर्फ इंट्राडे के लिए थोड़ा सा इसमें प्रेशर बना है। और आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, यहाँ पर अगर हम देखें प्राइसेस ऊपर और ऊपर, और यहाँ पर स्ट्रांगली अपने आप को, ये एक कंसोलिडेशन पीरियड रह सकता है Nifty के लिए, ठीक है। यहाँ पर अभी कोई भी ओपनिंग होना मार्केट के ऊपर, देखिए अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग दिखाता है चाहे छोटी सी भी, शॉर्ट सेलिंग का फेवर ना करें, ठीक है। मार्केट में शॉर्ट सेलिंग के लिए भी दिन आएंगे, वो कब आएंगे वो बहुत ईजी है समझना। और आगे चलते हैं, ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगाते। यहाँ पर अगर हम देखें, देखिए आपको बहुत क्लियरली समझ में आ जाएगा, ये इंडेक्स है, बिल्कुल फ्लैट ट्रेडिंग, साइडवेज ट्रेंड, यहाँ से एक अप ट्रेंड के लिए ब्रेकआउट दिखाया ऊपर, यहाँ थोड़ा सा भी होल्ड होता हुआ नज़र आ रहा है इन, इन लेवल्स पे, और उम्मीद ये है कि ये अपनी अपसाइड मूवमेंट को कंटिन्यू रखेगा। उसका एक इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है, देखिए मैं जिस चीज़ से रिलेट करता हूँ, CrudeOil में एक स्ट्रेंथ नज़र आ रही है, तो CrudeOil में जब भी एक स्ट्रेंथ बनी रहती है तो वो किसी भी मार्केट को इतना ईजीली गिरने नहीं देता। ऐसा नहीं होता कि CrudeOil में स्ट्रेंथ है और स्टॉक मार्केट जो है वो क्रैश हो रहा है। दोनों चीज़ें, मतलब कुछ ऐसा ज़रूर हो सकता है कि आ, एक आज गिरा एक कल गिरा है, वो चीज़ ज़रूर हो सकती है, पर हम अगर एक छोटे टाइम फ्रेम में देखें तो दोनों ही चीज़ों का ट्रेंड जो है वो या तो स्ट्रांग नज़र आ रहा होगा या वीक नज़र आ रहा होगा। तो अभी CrudeOil में एक बहुत अच्छी स्ट्रेंथ नज़र आ रही है जिसका असर स्टॉक मार्केट पे भी है, और स्टॉक मार्केट में भी कोई एक पर्टिकुलर कहीं पर आ, कोई निकाई, हैंगसेंग और डो जोन्स, मतलब किसी में इंट्राडे में या किसी सिंगल डे किसी में करेक्शन देखने को मिल जाती होगी, पर जो ओवरऑल सारे के सारे एक्सचेंजेस हैं वो अप ट्रेंड में ही हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों को, इन फैक्टर्स को हमें थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। और आगे चलते हैं डेली टाइम फ्रेम में, यहाँ पर अगर हम देखें तो ये कंसोलिडेशन ऊपर, यहाँ पर ये आप रेंज देख रहे हैं, बहुत स्ट्रांगली मार्केट ने कंसोलिडेट किया था। यहाँ से एक और अपसाइड, प्राइसेस ऊपर, और यहाँ पर अभी ये होल्ड होते हुए नज़र आ रहे हैं। वीकनेस इंट्राडे में थी थोड़ी सी और शायद रहे, पर शॉर्ट सेलिंग से अच्छा ये रहेगा कि मार्केट अगर करेक्ट होता है तो बाइंग के लिए लेवल्स ढूंढें और मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करेगा।
वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। अब उन लेवल्स को हम डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए अब आने वाले सेशन में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहला लेवल जो मार्केट ने ब्रेक करा वो यहाँ पर था 17,576। उसके नीचे ये शायद फाइव हंड्रेड को पता नहीं शायद ब्रेक करा था इसने, कुछ हंड्रेड पॉइंट की और करेक्शन इसने दिखाई थी इस लेवल से, ठीक है। अभी ये देखना होगा वीकली क्लोजिंग हो चुकी है, अब वीकली ओपनिंग कहाँ पर होती है वो चीज़ मैटर करेगी। दूसरी चीज़ इसके बाद जो लेवल है वो है 17,310 और फिर 17,220 और फिर 16,950। इन तीनों में देखिए मार्केट करेक्ट होता हुआ नज़र आएगा, आपको भी ये लगेगा कि मैं कहाँ पर कितनी नीचे सेलिंग के लिए कह रहा हूँ, पर मेरा ये मानना है कि जब तक ये प्राइस 16,950 ब्रेक नहीं हो जाता तब तक शॉर्ट सेलिंग की हैबिट को थोड़ा सा अवॉइड करें। जब तक ये ब्रेक नहीं होता मार्केट में पूरे चांसेस बन सकते हैं कभी भी कि वापस एक हाई प्राइस टच हो सकता है या ब्रेक हो सकता है। ये बहुत स्ट्रॉन्ग प्राइस है मार्केट में रिवर्सल के लिए। ये ब्रेक हो गया तो मार्केट में एक डाउन साइड का ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि अभी भी हम यहाँ पर अगर बाइंग करते हैं करंट प्राइस पे तो यहीं से मार्केट ऊपर मूव करेगा, पर हमें तब तक जब तक 16,950 ब्रेक नहीं होता तब तक हमें सेलिंग को थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। बाइंग के लिए हमें अच्छे लेवल फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। ये दो जो हैं ये सपोर्ट लेवल है, इनके ऊपर मतलब 310 जैसे सपोर्ट लेवल है तो 350 के आसपास मार्केट मिल रहा है तो वहाँ पर हम बाइंग कर सकते हैं। 310 भी ब्रेक हो जाएगा तो नेक्स्ट लेवल है 220, तो 250 के आसपास मिल रहा है तो हम बाइंग कर सकते हैं। ये इस तरीके से हम इन्हें काउंट करते हैं। ऊपर में जो लेवल है जो रेजिस्टेंस का काम कर रहे हैं उन्हें हम किस तरीके से देखेंगे, पहले लेवल्स डिस्कस कर लेते हैं। ऊपर में लेवल है 17,676, 675 सॉरी, ये प्राइस यहाँ पर है, ठीक है। तो जब तक ये ब्रेक नहीं होता तब तक मार्केट में अभी कोई छोटी सी भी स्ट्रेंथ का बन पाना वो बहुत मुश्किल है। तो ये अभी के लिए ये एक रेंज है जिसे मार्केट ने होल्ड किया हुआ है, ठीक है। 675 ब्रेक करेगा, मार्केट में थोड़ी सी स्ट्रेंथ बन सकती है, जिसके बाद जो नेक्स्ट लेवल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, 16,875। ये प्राइस शायद यहाँ कहीं होगा, almost near to its all time high. तो 875 जब ब्रेक होगा, ये इससे भी और 200 पॉइंट ऊपर है, तो इसके ब्रेक होते ही मार्केट में वापस और स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ आ जाएगी और प्राइसेस जो हैं वो कंटिन्यूसली अपनी अपसाइड मूवमेंट को गेन करने लगेंगे। तो अभी के लिए जिस तरीके का ट्रेंड है, अगर आप मार्केट में बने हुए हैं, देखिए दो तरीके हैं, दो तरीके के ट्रेडर्स होते हैं, या तो वो अपनी ही पोजीशन का स्टॉप लॉस लगा के रखते हैं, ठीक है, या फिर वो एवरेज करने का देखते हैं। दोनों ही ठीक है, आ, कोई बुराई नहीं है, पर एवरेजिंग भी यहाँ पर ये समझना होता है एवरेजिंग कब तक करते चलें। मार्केट मान लीजिए नीचे गिर रहा है, सीधा आ गया फोर्टीन थाउजेंड के आसपास, तो यहाँ तक अगर आप एवरेजिंग का ही करते जा रहे हैं तो वो बहुत ही एक गलत डिसीजन रहेगा। तो एवरेजिंग करने तक का लेवल आपका, मैं ये समझता हूँ इसके नीचे तक अगर आप एवरेजिंग का कोई भी प्राइस सोच रहे हैं तो गलत सोच रहे हैं। आपका कितना भी एवरेज हो चुका हो, मार्केट कितनी भी क्वांटिटी बढ़ चुकी हो, तो सिक्सटीन नाइन फिफ्टी के नीचे मार्केट के आने पर आपको अपने डिसीज़न को रिव्यू करने की ज़रूरत है। मार्केट से, मार्केट में ट्रेंड बदल चुका होगा, डाउन साइड के फेवर में आ चुका होगा, तो उससे ऊपर ऊपर जब तक मार्केट है तब तक ही आप कोई एवरेज करने का एक डिसीज़न ले सकते हैं। अदरवाइज़ जो स्टॉप लॉस है वो तो अपनी पूरी क्वांटिटी का मान के चलेंगे ही, ठीक है। और करंट प्राइस पे अगर आप मार्केट में बने हुए हैं, देखिए पहले तो वीकली ओपनिंग मैटर करेगी, ओपनिंग कहाँ होती है। अगर फ्लैट ओपनिंग होती है तो थ्री हंड्रेड टेन या ट्वेंटी टेन का आप स्टॉप लॉस लगा के चलिए, उसके बाद टू हंड्रेड ट्वेंटी का लेवल है और फिर तो हम डिस्कस कर ही रहे हैं सिक्सटीन नाइन फिफ्टी, ठीक है। और अप साइड में अगर आपको थोड़ा सा सेफ रहना है तो सिक्स सेवेंटी फाइव के ब्रेक करने पर आप री एंटर कर सकते हैं बाइंग में, और जो इसका ये लो प्राइस टच हो रखा है इसका फिर आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर लें सिक्स सेवेंटी फाइव के ब्रेक होने के बाद, ठीक है। तो ये था मेरा Nifty 50 इंडेक्स पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।